नमस्कार प्यारे बच्चों, आज की कक्षा में आप सभी का स्वागत है। आज हम कक्षा सप्तमी का द्वितीय पाठ दुर्बुद्धि विनश्यति पढ़ेंगे। सभी बच्चे ध्यानपूर्वक पूरे पाठ को पढ़ें और एक एक शब्द के अर्थ को समझें। पाठ बहुत ही रोचक है और शिक्षाप्रद है। तो अधिक देर न करते हुए हम प्रारंभ करते हैं। Shreyalayah में आप सभी का पुनः पुनः स्वागत है। बच्चों, आज की कहानी हम आरंभ करते हैं। अस्ति मगध देशे फुल्लोत्पल नाम सरः, अर्थात फुल्लोत्पल नाम वाला सरोवर मगध नामक प्रदेश में है। फिर से देखिए इसे। अस्ति मगध देशे फुल्लोत्पल नाम सरः, अर्थात मगध नामक प्रदेश में फुल्लोत्पल नाम वाला एक सरोवर है। सरोवर अर्थात तालाब, अस्ति अर्थात है। तत्र संकट विकटौ हंसौ निवसतः, वहाँ संकट और विकट ये दो हंस रहते हैं। संकट और विकट उनका नाम है दो हंसों का, और वो दोनों उस तालाब में, उस सरोवर में रहते हैं। कम्बुग्रीव नामकः तयोः मित्रम् एकः कूर्मः अपि तत्रैव प्रतिवसति स्म। कम्बुग्रीव नामक उन दोनों का मित्र, तयोः मित्रम उन दोनों का मित्र, एकः कूर्मः अपि एक कछुआ भी तत्रैव प्रतिवसति स्म, वहीं पर रहता था। तो बच्चों, अभी हमने जाना कि इस पाठ में हमें दो हंस और एक कछुए की कहानी पढ़ने को मिलेगी। हंसों का नाम है संकट और विकट और कछुए का नाम है कम्बुग्रीव, और ये तीनों ही आपस में मित्र हैं। तीनों ही एक सरोवर में, जो कि फुल्लोत्पल नाम वाला सरोवर है, उसमें रहते हैं। आगे देखिए द्वितीय अनुच्छेद। अथ एकदा धीवराः तत्र आगच्छन्। अथ एकदा, अब एक बार, धीवराः तत्र आगच्छन्, धीवराः होता है मछुआरे, तत्र वहाँ उस तालाब में आगच्छन् आए। तो एक बार कुछ मछुआरे वहाँ पर आए। ते अकथयन् वयं श्वः मत्स्य कूर्मादीन मारयिष्यामः। हम कल मत्स्य और कछुए, मत्स्य होती है मछलियाँ, कूर्म यानी कछुए इत्यादि को मारेंगे। उन्होंने क्या कहा मछुआरों ने कि हम कल, श्वः अर्थात आने वाला कल, मत्स्य कूर्मादीन मछली और कछुए इत्यादि को मारेंगे। एतत् श्रुत्वा कूर्मः अवदत्, मित्रे किं युवाभ्यां धीवराणां वार्ता श्रुता।
यह सुनकर एतत् श्रुत्वा, यह सुनकर कूर्मः अवदत्। कछुए ने बोला, मित्रों, क्या आप दोनों ने धीवरों की बात को सुना है? धीवर अर्थात मछुआरे, मछुआरों की बात को सुना है? अधुना किमहं करोमि? अब मैं क्या करूं? हंसौ अवदताम, दोनों हंसों ने कहा, प्रातः यद उचितम तत् कर्तव्यम, सुबह जो ठीक होगा वो करेंगे। कूर्मः अवदत्, मैवं तद् यथाहम् अन्यं ह्रदं गच्छामि तथा कुरुतम। ऐसा नहीं है। मैवं, नहीं नहीं, ऐसा नहीं। तत् यथा अहम अन्यम ह्रदं गच्छामि, तो जिस प्रकार मैं दूसरे सरोवर में जा सकूं, तथा कुरुतम, वैसा ही आप दोनों करो। देखिए क्या होता है, जब मछुआरे आते हैं तो उनकी बात को कछुआ सुन लेता है और सुन के अपने दोनों मित्रों से, हंसों से कहता है कि क्या तुमने मछुआरों की बात सुनी, अब मैं क्या करूँगा? तो दोनों हंसों ने कहा, सुबह जो सही होगा वो हम कर लेंगे। लेकिन कछुआ कहता है, नहीं नहीं, ऐसा नहीं है, तुम दोनों ऐसा कुछ करो कि मैं दूसरे तालाब में, दूसरे सरोवर में तुम्हारे साथ चला जाऊं। हंसौ अवदताम, दोनों हंसों ने क्या कहा, आवाम किम करवाव, हम दोनों क्या करें? कूर्मः अवदत्, अहं युवाभ्यां सह आकाशमार्गेण गन्तुम् इच्छामि। अहं युवाभ्यां सह, क्या कहा उसने, देखिए ध्यान से, कछुआ बोला कि अहं युवाभ्यां सह आकाशमार्गेण अन्यत्र गन्तुम् इच्छामि, मैं तुम दोनों के साथ आकाश मार्ग से, आकाश के रास्ते से अर्थात उड़कर अन्यत्र गन्तुम् इच्छामि, कहीं और जाना चाहता हूँ, अन्यत्र कहीं और, गन्तुम् इच्छामि जाना चाहता हूँ। पूरा वाक्य फिर से देखिए। कछुए ने कहा, कूर्मः अवदत्, अहं युवाभ्यां सह आकाश मार्गेण अन्यत्र गन्तुम् इच्छामि, मैं तुम दोनों के साथ आकाश के रास्ते कहीं और जाना चाहता हूँ। अब देखिए दोनों हंस क्या कहते हैं, अगले पैराग्राफ में हम पढ़ेंगे। हंसौ आवदताम, दोनों हंसों ने कहा, अत्र कः उपायः, तो इसके लिए क्या उपाय है, क्या तरीका है, कैसे ऐसा हो सकता है? कच्छपः वदति, युवां काष्ठदण्डम् एकं चञ्च्वा धारयताम्, अहं काष्ठदण्डमध्ये अवलम्ब्य युवयोः पक्षबलेन सुखेन गमिष्यामि। दोनों हंसों ने बोला, हंसौ अवदताम अत्र का उपायः, तो इसके लिए उपाय क्या है? तो कछुआ कहता है, कच्छपः वदति, युवाम काष्ठदंडम एकम चंचुवा धारयताम। युवाम तुम दोनों काष्ठदंडम एकम अर्थात एक लकड़ी के डंडे को चंचुआ धारयताम, चोंच से पकड़ लो। अहम काष्ठदंड मध्ये, मैं लकड़ी के डंडे के मध्य में, बीच में अवलंब्य लटक कर युवयोः पक्षबलेन, तुम दोनों के पंखों के बल से सुखेन गमिष्यामि, सुखपूर्वक चला जाऊँगा, बड़े आराम से चला जाऊँगा। कहने का अर्थ क्या है कि उसने उपाय बताया कछुए ने कि तुम दोनों एक लकड़ी के डंडे को अपने अपनी चोंच से दोनों साइड से पकड़ लो और बीच वाले हिस्से में मैं अब तुम दोनों के पक्ष बल से यानी पंखों के बल से, तुम दोनों के पंखों के बल से मैं भी उड़ता, मैं तो बीच में लटका हूँगा लेकिन तुम दोनों उड़ोगे तो उसके बल से मैं भी लटका हुआ तुम्हारे सहायता से सुखपूर्वक चला जाऊँगा। तो दोनों हंस कहते हैं, हंसौ अकथयताम। दोनों हंसों ने क्या कहा? हंसौ अकथयताम संभवति एषः उपायः। यह उपाय तो संभव है, यह काम करना बड़ा सरल है, संभव है, हो जाएगा। किंतु किंतु अत्र एकः अपायोपि वर्तते, किंतु इसमें एक मुसीबत भी है। उपायः अपायः, देखिए बच्चों, उपायः अपायः दोनों ही शब्द एक दूसरे के विपरीत हैं, ठीक है। अपायः अर्थात मुसीबत और उपाय अर्थात मुसीबत से बाहर आने का कोई तरीका, कोई आइडिया। तो ये कहता है, फिर से देखेंगे ध्यान से, संभवति एषा उपायः, दोनों हंसों ने कहा कि यह उपाय तो संभव है, किंतु अत्र एकः अपायोपि वर्तते, किंतु इसमें एक अपायः अर्थात एक मुश्किल भी है। क्या मुश्किल है? आवाभ्याम नीयमानं त्वाम अवलोक्य जनाः किंचित वदिष्यन्ति एव। आवाम अर्थात आवाभ्याम हम दोनों के द्वारा नियमानम ले जाए जाते हुए त्वाम तुम्हें अवलोक्य देखकर जनाः लोग किंचित वदिष्यन्ति एव, कुछ ना कुछ तो कहेंगे ही। यदि त्वम उत्तरं दास्यसि तदा तव मरणं निश्चितम। यदि तुम उत्तर दोगे, यदि त्वम उत्तरं दास्यसि, अगर तुम उत्तर दोगे, तदा तव मरणं निश्चितम, तब तो तुम्हारी मृत्यु निश्चित है। अतः त्वम अत्रैव वस, इसलिए तुम यहीं पर रहो, ऐसा कहा दोनों हंसों ने। तत् श्रुत्वा क्रुद्धः कूर्मः अवदत्, उसे सुनकर क्रोधित गुस्से में कछुए ने कहा कि किमहं मूर्खः उत्तरं न दास्यामि किंचिदपि न वदिष्यामि। क्या मैं मूर्ख हूँ, क्या मैं पागल हूँ? उत्तरं न दास्यामि, मैं उत्तर नहीं दूँगा। किंचिदपि न वदिष्यामि, थोड़ा सा भी नहीं बोलूँगा, कुछ भी नहीं बोलूँगा। अतः अहम यथा वदामि तथा युवां कुरुतम, इसलिए मैं जैसा कहता हूँ तुम दोनों वैसा ही करो।
ठीक है बच्चों? तो देखिए चित्र में भी दर्शाया गया है, दो हंस हैं, कछुआ है, कुछ मछलियाँ हैं, कुछ मछुआरे खड़े हैं। तो ये आपकी पुस्तक में चित्र भी दिया गया है, कहानी को दर्शाता है। आगे देखिए क्या होता है। जैसा कि उनका एक उपाय था दूसरे सरोवर में जाने का, वैसा ही किया गया। चित्र में देखिए ध्यान से, दोनों साइड हंस हैं और बीच में एक कछुआ लटका हुआ है और आकाश मार्ग से उड़ते हुए ये लकड़ी के डंडे की सहायता से जा रहे हैं। अब देखिए आगे क्या होता है। गांव के कुछ लोगों ने देखा, ये चित्र में दिखाया गया है और पैराग्राफ में हम पढ़ेंगे शब्दशः। एवं काष्ठ दंडे लंबमानं कूर्मं पौराः अपश्यन्। एवं इस प्रकार से लकड़ी के डंडे पर लटके हुए कछुए को नगरवासियों ने देखा। पौराः अर्थात नगरवासी। पश्चात अधावन अवदन च, और पीछे पीछे दौड़ने लगे और बोलने लगे, हम हो महदाश्चर्यम हंसाभ्याम सह कूर्मोपि उड्डीयते। अरे अरे बड़े हैरानी की बात है, हम हो महदाश्चर्यम, अरे अरे बड़ी हैरानी की बात है, हंसाभ्याम सह दो हंसों के साथ कछुआ भी उड़ रहा है। कूर्मोपि उड्डीयते। कश्चित वदति, और उनमें से कोई बोला, कश्चित वदति यद्ययं कूर्मः कथमपि निपतति तदा अत्रैव पक्त्वा खादिष्यामि। वो क्या कहता है एक व्यक्ति उनमें से कि यदि अयम कूर्मः, अगर यह कछुआ कथमपि निपतति किसी तरह गिर जाए, तदा तो अत्रैव पक्त्वा खादिष्यामि, तो यहीं पकाकर खा जाऊंगा। अपरः अवदत्, दूसरा बोला, सरस्तीरे दग्ध्वा खादिष्यामि, सरोवर के किनारे, सरस्तीरे तालाब के किनारे, दग्ध्वा खादिष्यामि जलाकर इसको पकाकर, खादिष्यामि खा जाऊंगा। अन्यः अकथयत, दूसरा बोला, गृहं नीत्वा भक्षयिष्यामि इति, घर ले जाकर खा जाऊंगा ऐसा। तेषां तद्वचनं श्रुत्वा कूर्मः क्रुद्धः जातः। उन सबके उन वचनों को सुनकर कूर्मः क्रुद्धः जातः, कछुआ क्रोधित हो गया, गुस्सा आ गया इसे कछुए को। मित्राभ्याम दत्तम वचनम विस्मृत्य, मित्रों को दिए हुए वचन को भूलकर, सह अवदत, वह बोला, यूयम भस्म खादत, तुम सब राख खाओ। भस्म होता है राख। तो उसे बड़ा क्रोध आया कि मेरे बारे में इतनी बुरे बुरे वचन बोले जा रहे हैं, तो वो रह नहीं पाया और उसने बड़े क्रोध में ये बोला कि यूयम भस्म खादत। तो जैसे ही उसने ये बोला, उसके लिए मुंह को खोला और डंडे से उसकी जो पकड़ थी उसके मुंह की वो छूट गई। तत्क्षणमेव कूर्मः दंडात भूमौ पतितः।
तत्क्षणमेव उसी क्षण, उसी सेकंड जो कछुआ था, वो दंड से अर्थात डंडे से भूमौ पतितः ज़मीन पर गिर पड़ा। पौरही स मारितः, नगरवासियों के द्वारा वह मारा गया। अतः एवं उक्तम, इसीलिए कहा गया है, सुहृदाम हित कामानाम वाक्यम यो नाभिनंदति। फिर से देखिए, सुहृदाम हित कामानाम वाक्यम यो नाभिनंदति स कूर्म इव दुर्बुद्धि काष्ठात् भ्रष्टो विनश्यति। सुहृद होता है बच्चों मित्र। सुहृदाम जो शब्द आया, सुहृद शब्द का ही षष्ठी विभक्ति का बहुवचन है। सुहृद शब्द का अर्थ है दोस्त, मित्र, फ्रेंड, और ये दोनों शब्द पर्याय हैं, सुहृद और मित्र। सुहृदाम का अर्थ हुआ मित्रों का हित कामानाम, हित को चाहने वालों का वाक्यम वाक्य, यो नाभिनंदती जो नहीं मानता है। पूरा वाक्य देखेंगे, जो व्यक्ति यह यह जो हित कामानाम सुहृदाम, हित को चाहने वाले मित्रों की वाक्यम बात को नाभिनंदती नहीं मानता है, नहीं सुनता है, सह कूर्मः इव दुर्बुद्धि, सह दुर्बुद्धि, वह जो दुर्बुद्धि व्यक्ति है वो कूर्मः इव कछुए के समान, कूर्मः इव कछुए के समान काष्ठात् भ्रष्टः विनश्यति, लकड़ी से गिरकर नष्ट हो जाता है। जैसे कि कछुआ लकड़ी से गिरकर नष्ट हो गया। फिर से इस श्लोक को समझ लेते हैं हम। पाठ की शिक्षा दी गई है, जो पाठ समाप्त होता है तो उसके बाद Sanskrit के सभी पाठों में बच्चों आपने देखा होगा कि पाठ से जो हमें शिक्षा मिलती है वो श्लोक के रूप में दर्शाई जाती है। तो यहाँ पर हमें कवि समझा रहे हैं, कह रहे हैं कि इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि जो हित चाहने वाले, भलाई चाहने वाले हमारे मित्र हैं, उनकी बात को जो व्यक्ति नहीं मानता है उसकी दशा उस कछुए के समान होती है, जैसे वो दुर्बुद्धि कछुआ, मूर्ख बुद्धि वाला जो कछुआ था वो लकड़ी से गिरकर, ज़मीन पर गिरकर मारा गया। इसी प्रकार से कोई ना कोई मुसीबत हम पर आ सकती है यदि हम अपनी भलाई को चाहने वाले मित्रों की बात को नहीं सुनते हैं, नहीं समझते हैं। तो बच्चों, इसमें मित्रता की भी हमें शिक्षा दी गई है कि अच्छे मित्र जो होते हैं उनकी बात को हमें सुनना समझना चाहिए और साथ ही सजग रहने की भी शिक्षा दी गई है कि कछुए ने जो बात को सुन लिया था, मछुआरों की बात को, कि अगले दिन आकर वो सरोवर से मछलियों को मारेंगे, तो समय रहते अपने लिए कोई सही उपाय किया जाए। तो इस प्रकार से आपने इस पूरे पाठ को सुना, समझा और ये जो मैंने अंक लिखे हैं श्लोक के साथ साथ शब्दों के ऊपर, इसको हम कहते हैं अन्वय। संस्कृत श्लोकों को समझने के लिए अन्वय करना बहुत ही आवश्यक है। आप बड़ी कक्षाओं में इस अन्वय को और भी विस्तार पूर्वक समझेंगे। परीक्षा की दृष्टि से भी अन्वय महत्वपूर्ण विषय है। ये टॉपिक, ये बिंदु आपके आने वाली क्लासेस में भी आपको आता है पाठ्यक्रम में। तो श्लोक को समझने के लिए क्रमबद्ध तरीके से शब्दों को लगाना अन्वय कहलाता है, क्योंकि जब श्लोकों का निर्माण होता है, कभी लोग जब श्लोकों की रचना करते हैं तो उसमें शब्दों का हिंदी भाषा के अनुसार क्रम नहीं होता है। कई बार क्रियापद, कर्तृपद आगे पीछे होते हैं तो हमें हिंदी वाक्य के अनुसार उसे क्रम से लगाकर उसके अर्थ को समझते हैं तो उसके लिए अन्वय किया जाता है। इसे आप अपने कॉपी में कर लेंगे और पूरे पाठ का अर्थ समझ लेंगे ध्यानपूर्वक। साथ ही बच्चों, जहाँ ये पाठ समाप्त होता है उसके बाद कुछ शब्दार्थ दिए गए हैं, इन्हें आप अपने कॉपी में अवश्य ही नोट करेंगे और साथ-साथ इनको कंठस्थ करेंगे, लर्न करेंगे बच्चों। इसके बाद आता है अभ्यास कार्य, जिसमें उच्चारण के लिए कहा गया कुछ कठिन शब्द हैं जिनका आपने उच्चारण करना है, कुछ प्रश्नोत्तर हैं जिनको मैं अगली वीडियो में हल करवाऊंगी। अभी वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी अगर सारे क्वेश्चंस हम इसी वीडियो में हल करते हैं तो। केवल आज की वीडियो का इतना ही उद्देश्य है कि आप सभी पाठ को ध्यानपूर्वक समझें, शब्दों के अर्थ को नोट करें और याद भी करें। तो बच्चों, इसके प्रश्नोत्तर को हल करने के लिए अगली वीडियो में हम फिर से मिलेंगे। तब तक के लिए आप सभी अध्ययन जारी रखें, स्वाध्याय करें, खूब मेहनत करें, अपना ध्यान रखें, अपने स्वास्थ्य का, अपने परिवार का पूरा ध्यान रखें। नमो नमः बच्चों, शुभमस्तु, मिलामः।